नमस्का दोस्तों, एचाराय नियूस पर आपका स्वागत है, बड़ी ख़बर दोस्तों आपके लिए लेकर आएं, इस समय की बहत बड़ी ख़बर यूपी से निकल क्या रही है, जनता को अखिलेज से आस, बीजेपी को मिल सकता है, बंदबास, सपा सरकार के 2022 में बापसी की समहमना जता रहे हैं, राजनीतिक जानकार, पूरी ख़बर आपको बताते चलें दोस्तों, काट की हंडी बारवार नहीं जड़ती, या कहाबा जैसे बरतमान में यूपी की बीजेपी सरकार पर लागू होने के लिए उताबली होती जा रही है, जैसे जैसे, 2021 के चुनावी समर को अपनी तरफ खीच रहा है, बैसे बैसे माहोल, समाजवादी पार्डी की तरफ बनता जा रहा है, मंदी, महंगाई, बेरुजगाई से बेहल जनता बीजेपी सरकार से बेरुख होती दिखाई दे रही है, रही सही कसर, बलाक, प्रमुक और पंचायत अध्धच के बहुतों का याद आवा है कि पोरुब की सपा सरकार बिकास बनाम बर्तमान, बीजेपी सरकार धरम मंदी जैसे मुद्धों पर टिक नहीं पाएगी और ततकाल चुनाओ हों तो बीजेपी सौ के अंदर ही सिमट जाएगी, बरहाल कुछ कहना जल्दबाजी होगी मगर सपा फिलाल अन विपच्छी दलों की अपेच्चा बेहत मजबूत हालत में खड़ी है, पंचाय चुनाओ में सरकारी तंद के दुरुप्योग और बढ़ती महंगाई से बीजेपी से दुखी नाराज लग रही है आम जन्ता, वहीं राजनीतिक जानकारों का मानना यहाँ भी है कि चुनाओ आते आते काई छोटे दल और अन्य दलों के नेता आ सकते हैं, अखिलेश आदब के पाले में जिससे कि समाजवादी पार्टी उत्तरपते इसमें और भी मजबूत होगी और बीजेपी को कड़ी टककर दे पाएगी, इसलिए दोस्तों जन्ता को अखिलेश से आ